सही बच्चों को नमस्कार। <clears throat> बात हो रही है Cengage Calculus की, जिसमें Differentiation की हम बात कर रहे थे, जिसका आज का टॉपिक है डेरिवेटिव या differentiation of one function with respect to other function. क्या लफड़ा है भाई? देखिए, हमने पढ़ा है कि अगर y x का Function है तो dy by dx निकाल लेते थे। अभी क्या हो रहा है कि y1 x का Function तो है, y2 भी x का Function तो है, लेकिन हमसे कह रहे हैं y1 को y2 के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो। You have to differentiate y1 with respect to y2। देखिए, अगर y1 x का Function है यानी x का रिश्तेदार है और y2 भी x का रिलेटिव है, तो इनडायरेक्टली तो रिलेटिव हो गए दोनों, नहीं हो गए, लेकिन डायरेक्टली नहीं हुए, डायरेक्टली ऐसा कोई रिलेशन इसमें नहीं हो रहा। तो अब होगा क्या, y1 डायरेक्ट y2 के पास नहीं जा सकता है, y1 x के पास जाएगा। मतलब आपको y1 को x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, y2 को भी x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। और जब dy1 by dy2 करेंगे तो dy1 by dx upon dy2 by dx कर देंगे और अपने आप dy1 by dy2 की वैल्यू निकल आएगी। बात समझ में आ गई? शर्त एक ही है कि अगर y1 को y2 के रिस्पेक्ट में कर रहे हो तो दोनों का सेम Function के Function होने चाहिए, मतलब रिलेशन होने चाहिए, x का ही Function होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो x का है वो t का है, नहीं चलेगा। सेम लोगों के दोनों रिश्तेदार हों तो वो आपस में भी रिश्तेदार होते हैं। ठीक है, अब मैं एक एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ और उसको समझाने की कोशिश करूँगा। ये Cengage का है, इलस्ट्रेशन 3.50, इलस्ट्रेशन Cengage का है 3.50। कह ये रहा है कि डिफरेंशिएट लॉग साइन एक्स, ये आपसे क्वेश्चन कह रहा है differentiate log sine x with respect to root cos x, यानी एक Function तो y1 है लॉग साइन एक्स और एक Function y2 है रूट कॉस एक्स, और आपसे कह रहा है कि y1 को y2 के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो। ठीक है, ये इक्वेशन 1 है, ये इक्वेशन 2 है। क्या तरीका है भाई, y1 y2 दोनों x के रिश्तेदार हैं तो इनडायरेक्टली ये रिश्तेदार हैं लेकिन डायरेक्टली रिश्तेदार नहीं है। तो आप लिखेंगे differentiating equation 1 and 2 with respect to x। तो देखो, जब हम dy1 by dx को करेंगे x के रेस्पेक्ट में, d by dx of y1 क्या है, log sin x। तरीका क्या होता है जरा देखिए ध्यान से, Differentiation मालूम होना चाहिए आपको यहाँ पहुंचने के पहले, ठीक है, because you are going to exercise 3.6, 3.5 हो चुका है।
देखो हम log x का Differentiation चाहते हैं, जानते हैं, x की जगह sin x है तो इसको x मान लो, तो log sin x का वन अपान sin x हो जाएगा और sin x का cos x हो जाएगा, यानी ये cot x आ गया, है ना। अब d by two by d x करो, मतलब d by d x of root cos x, यानी cos x की पावर हाफ। इस प्रकार के डेरिवेटिव हमने क्या बताए थे, हमने कहा अगर होल पावर है तो आप इस पूरे को x की पावर n मान के चलो, तो क्या आएगा one by two cos x की power one by two minus one, और फिर cos x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस का sin x आएगा। थोड़ा सा कैलकुलेट कर दीजिए, तो minus sine x upon two under root cos x. हम्म, अब आपको d y one by d y two निकालना है। क्या तरीका हमने बताया, इन दोनों को डिवाइड कर दो, ठीक है। आपको निकालना है d y one by d y two, तो आपको d y one by d x upon d y two by d x करना पड़ेगा। ये क्या आया है, cos x upon sine x, फिलहाल ऐसे लिखे दे रहे हैं हम, कॉट नहीं लिख रहे हैं क्योंकि दूसरा वाला साइन कॉज में है और ये अपान में है, तो आएगा माइनस का साइन एक्स और ऊपर जाएगा two under root cos x, ठीक। अब इसको थोड़ा सा कैलकुलेट करके लिख दिया जाए तो ये क्या आने वाला है। देखिए आंसर किसी भी फॉर्म में आ सकता है, इनका आंसर किस फॉर्म में आ रहा है, जैसे लिखा हुआ है, सबको न्यूमरेटर में शिफ्ट कर दिया। देखो ध्यान से, cos upon sine cot x हो जाएगा, तो टू माइनस में two under root cos x, एक कॉज अपान साइन हो जाएगा कॉट एक्स और एक one upon sine cosec x, तो ये आंसर हो गया। आप किसी भी फॉर्म में उसको छोड़ सकते हैं, ऐसा नहीं किसी फॉर्म में छोड़ेंगे। तो ये आपका एक टॉपिक है, इसका इस्तेमाल आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तब तक नमस्कार।